सबसे पहले तो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 को समझने के लिए हमें होम मिनिस्टर का जो स्पीच है पार्लियामेंट में दिया गया, वो स्पीच को पढ़ें तो आपको क्लियर हो जाएगा।
ये विधेयक हमारे तीन पड़ोसी देश जिनसे हमारी जमीनी सीमा छूती है, पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आए हुए हिंदू, सिख, जैन, पारसी, बौद्ध और ईसाई समुदाय के ऐसे प्रवासियों के लिए भारतीय नागरिकता का रास्ता खोलता है जो धर्म के आधार पर अपने देश में प्रताड़ित हुए हैं।
इसका इस देश के नागरिकों पे या इस देश के जो सिटीज़न हैं उनसे कुछ लेना देना नहीं है, सिर्फ इतना है जो हमारी यूएन की 1986 की हमारी जो संधि थी जिसके मुताबिक हमने कहा था कि अपनी टेरिटरी के आसपास के जो भी लोग ह्यूमन राइट्स के शिकार होंगे, जिनके साथ जो है इस तरह की चीज़ें होंगी, वायलेशन हो, वायलेंस होगा, जिन्हें परेशान किया जाएगा, परसिक्यूट किया जाएगा, उनको हम असाइलम देंगे। तो कुल मिलाकर ये वो माइनॉरिटीज़ हैं जो इन तीन राज्यों में जिनको धर्म के आधार पर प्रताड़ित किया जा रहा है, उनको देश में शरण देकर एक देश में नागरिकता देने का प्रयास है। कंट्री ने ये कभी नहीं कहा या इस एक्ट में ये कहीं नहीं है कि हम आपदा आने पर, किसी प्रकार की विपत्ति आने पर हम मदद नहीं करेंगे। यहाँ सिर्फ नागरिकता देने की बात है, उन लोगों को सिटीजनशिप देने की इस कंट्री में बात है जो इस देश में वहाँ से परेशान होकर असाइलम मांगने आए और वो उन तीनों कंट्रीज के माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोग थे जिनको वहाँ से भाग करके यहाँ शरण लेनी पड़ी और जो 31 दिसंबर 2014 से पहले इस कंट्री में आए उन आठ धर्म के लोग। पहली बार नहीं है कि जब सिटीजनशिप एक्ट 1955 में संशोधन हो रहा था, इसके पहले भी कई बार सिटीजनशिप एक्ट 1955 में संशोधन हुआ, उन्नीस सौ सत्तावन में संशोधन हुआ, उन्नीस सौ सत्तावन में जो संशोधन हुआ उन्होंने कहा कि कोई भी एक व्यक्ति उसके परिवार के किसी भी व्यक्ति का इंडिया में जन्म हुआ होगा और इंडिया की नागरिकता होगी एक पर्टिकुलर पीरियड से पहले या 1955 से पहले जो डेडलाइन फिक्स की गई थी, उसके बच्चे को हम भारत का नागरिक मानेंगे या उसकी यहाँ पर प्रॉपर्टी होगी उसको हम इस देश का नागरिक मानेंगे। 1957 के बाद 1985 में फिर से अमेंडमेंट होता है सिटीजनशिप एक्ट में, उसमें कहा था जो कि एक साल पहले 1985 से एक साल पहले यहाँ से एक्सपेल कर दिए गए होंगे उनको हम कंट्री में दोबारा से नागरिकता देंगे। 1986 में एक फिर आया अमेंडमेंट जिसमें यह है कि जो सिटीजनशिप मांग रहा है उसमें से किसी भी एक पेरेंट का इंडिया में सिटीजनशिप हो और इंडिया में जन्म हुआ हो, हम उसको सिटीजनशिप देंगे, चाहे मदर हो या फादर हो। फिर उन्नीस सौ बानवे का आया कि जो व्यक्ति इंडियन है सिटीजन लेकिन उसका जन्म बाहर हुआ है या उसके किसी पेरेंट का जन्म इंडिया में हुआ है, इंडियन सिटीजन है, उसको जो है इंडिया में नागरिकता दी जाएगी, उसके बच्चे को नागरिकता दी जाएगी। अगर बाहर जन्म हुआ और चले गए, कोई भी एक पेरेंट यहाँ का अगर नागरिक है तो उसको दी जाएगी। तो उसमें कोई अगर बाहर से विदेशी किसी से शादी करता है, विदेशी मूल के महिला या पुरुष से, उसके बच्चे का जन्म होता है लेकिन वो इंडियन सिटीजन रहता है और इंडिया में सिटीजनशिप लेना चाहेगा तो वो इंडियन सिटीजनशिप भी हो जाएगी। 2003 में आया जिसके कोई भी एक सिटीजन हो इंडिया के और इलीगल माइग्रेंट नहीं हो, उनको दी जाएगी, सिटीजन हो लेकिन वो उस समय at the same time illegal migrant नहीं होने चाहिए, तो उनको सिटीजनशिप दी जाएगी। फिर 2005 में आया एक ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया, जो इंडिया से बाहर चले गए लेकिन वहां की सिटीजनशिप ली, लेकिन अब वहां की सिटीजनशिप छोड़कर वापस वो इंडिया में बसना चाहते हैं और इंडियन सिटीजन है, तो उनको overseas overseas citizen of India, उनको फिर जो है इन्होंने दिया दिया हम अपने यहाँ आपको कंट्री को नागरिकता देंगे। इसमें कहीं पर कोई धर्म के आधार पर किसी प्रकार पर नहीं, जो भी वहां का इस देश का नागरिक हो। तो इस तरह से समय समय पर इस तरह की चीजें होती रही। और अभी भी जो सिटीजनशिप एक्ट में बदलाव हुआ, वो बदलाव इसीलिए हुआ कि जो इन कंट्रीज की पर्सिक्यूटेड माइनॉरिटीज़ हैं उनको इस देश में वेलकम करके उनको सम्मान के साथ जीने का हक दिया जाए। और इस देश के रह रहे किसी व्यक्ति को जो इस देश का नागरिक है, किसी भी कम्युनिटी से है, किसी भी धर्म से है, किसी भी जाति से, उसकी सिटीजनशिप पर किसी प्रकार का कोई भी प्रहार नहीं किया गया, उसको हटाने की बात नहीं कि सिर्फ इसलिए ये किया गया है कि जो लोग इन कंट्रीज में जिनको प्रताड़ना मिल रही है वो इस देश में आकर सुकून के साथ रह सकें। अगर रीजनेबल क्लासिफिकेशन की बात करें आर्टिकल 14 की, तो रीजनेबल क्लासिफिकेशन में अगर हम जाते हैं तो हमें समझ में आता है कि इसको कब, किस समय, किस तरीके से ज़रूरत के हिसाब से इंटरप्रिटेशन हुई। तरह तरह की जजमेंट सुप्रीम कोर्ट ने समय समय पर अलग अलग तरीके से गाइडलाइंस फ्रेम किए। सुप्रीम कोर्ट ने अलग अलग समय पर तरह तरह से इसमें अपनी जजमेंट्स के माध्यम से दिया। अब होता यह है कि जो इक्वालिटी बिफोर लॉ है, वो इक्वालिटी बिफोर लॉ इस देश में रह रहे व्यक्ति के लिए है, ना कि ऐसे व्यक्ति के लिए जो इस देश का नागरिक ही नहीं है। इस देश का रहने वाला हर व्यक्ति जिसके ऊपर ये कॉन्स्टिट्यूशन लागू होता है उसके साथ है। अगर हम विरोधाभासों की बात करें, बहुत सारे विरोधाभास हैं, तो सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन में इक्वालिटी बिफोर लॉ ही नहीं है। आप आर्टिकल 15 में जैसे ही चले जाते हैं तो वो भी ये भी कहता है कि कोई भी व्यक्ति रेस के आधार पर, सेक्स के आधार पर, जेंडर के आधार पर डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जाएगा। तो फिर हम बात करें कि किसी को जाति के आधार पर रिजर्वेशन दिया जाता है, किसी को धर्म के आधार पर रिजर्वेशन दिया जाता है, तो वो भी खत्म होना चाहिए। तो कॉन्स्टिट्यूशन का क्या रीजनेबल क्लासिफिकेशन, क्या उस समय डिफर उसमें किस तरह से इंटरप्रिटेट करना चाहिए वो कहना चाहिए। लेकिन यहाँ पर जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 है वो इस देश के लोगों को तो किसी भी प्रकार से आलोक जी डिस्टर्ब कर ही नहीं रहा है। यहाँ के लोग किसी भी प्रकार से, यहाँ का जो सिटीजन है, भारत का नागरिक है वो या उसके परिवार को नहीं डिस्क्रिमिनेट कर रहा है। सिर्फ इतनी सी बात कह रहे हैं कि हमारे देश में वो सभी लोग जो बाकी तीन कंट्रीज में माइनॉरिटी में हैं और जिनके साथ ठीक बर्ताव नहीं हो रहा है वहाँ की सरकारों द्वारा और लोगों द्वारा, मेजॉरिटी में रह रहे लोगों द्वारा, उनको हम अपनी कंट्री में असाइलम दे रहे हैं। और एक डेडलाइन के तहत अगर वो यहाँ पर एक क्राइटेरिया को मीट आउट करते हैं, 2014 से पहले आए हैं और हमारा जो हमारा जो एक्ट बना है उस एक्ट के मुताबिक जो हमने गाइडलाइंस फ्रेम किए उसको पूरा करते हैं, उनको हम नागरिक देंगे। लेकिन ये तो नहीं कह रहा है कि इस देश में रहने वाले हमारे जो लोग हैं उनकी नागरिकता पर कोई प्रश्न खड़ा किया जाएगा, उनके अधिकारों पर किसी प्रकार के प्रश्न खड़े किए जाएंगे या उनके अधिकार छीने जाएंगे। ये हमें समझना पड़ेगा कि हमारे देश में बहुत सारे करोड़ों की संख्या में इलीगल इमिग्रेंट्स हैं। वो इलीगल इमिग्रेंट्स बांग्लादेश के हैं, वो इलीगल इमिग्रेंट्स रोहिंग्या हैं जो म्यांमार से यहाँ पर आए हैं। वो लोग किसी भी तरह से यहाँ आ जाते हैं और इतनी बड़ी कंट्री किसी एरिया में चले जाते हैं और उनको साथ नेक्सस में काम करने वाले लोग उनको रहने के लिए स्थान देते थे। तो चूँकि पॉपुलेशन भी हमारी 135 करोड़ से ज़्यादा है तो ईजीली उनको आइडेंटिफाई नहीं किया जाता है। तो ऐसे लोग तो NRC की जद में आकर वो बाहर जाएंगे। NRC की एक डेडलाइन कि एक पर्टिकुलर पीरियड से पहले जो यहाँ आए उनको हम सिटीजनशिप भी दे रहे हैं, लेकिन जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं हम उनको बाहर भेजने के लिए, क्योंकि हमारे संसाधनों पर हमारे देश के लोगों का पहला अधिकार है, ना कि जो इलीगल इमिग्रेंट्स दूसरी कंट्रीज के हैं। तो NRC में तो सिर्फ और सिर्फ एक ऐसे देश के सिटीजन्स का रजिस्टर तैयार हो रहा है जो इस देश के मूल निवासी हैं, जो सिटीजनशिप एक्ट 1955 की और उसके समय समय पर संशोधन किए गए कानूनों के प्रावधानों को मीट आउट करते हैं, वो सिटीजन रहेंगे। अब उसके बाद हम आ जाते हैं जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आया। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट में जो लोग परसिक्यूटेड माइनॉरिटीज़ हैं, जिन माइनॉरिटीज़ के साथ अत्याचार हो रहा है, वो माइनॉरिटीज़ इंडिया में आएंगी, उनके साथ है। तो दोनों चीज़ों का, NRC का और उसका अगर कायदे से देखें तो डायरेक्ट कोई रिलेशनशिप, इलीगल इमिग्रेंट्स हैं और एक जिनको हम अपनी कंट्री में नागरिकता दे रहे हैं, ये दोनों चीज़ें हैं। और जो अभी मुझे लगता है 2019 का जो कानून है, वो कानून जो अभी लागू किया है वो इस देश के लोगों के किसी भी प्रकार के उनके जो स्टेटस है उस स्टेटस को डिस्टर्ब नहीं करता। ये डिस्टर्ब सिर्फ अगर करता है तो उन लोगों को करता है जो यहाँ पर पहले आ जाते। अब एक बात बताइए, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान में जो वहाँ की मेजॉरिटी कम्युनिटी है, वो मेजॉरिटी कम्युनिटी हमारी कंट्री में आकर के क्यों असाइलम मांगेगी?
जब तक वो क्यों नागरिकता मांगेगी जब वो वहाँ खुद ही मेजॉरिटी में है? दिक्कत कहाँ होती है? जो माइनॉरिटी में लोग होते हैं, जिनकी संख्या कम होती है, उनको दिक्कत होती है। तो ये बांग्लादेश में आप देखेंगे, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ बांग्लादेश है, तो बांग्लादेश में मेजॉरिटी कम्युनिटी का आदमी यहाँ क्यों मांगेगा? माँगता वो है जिसकी संख्या कम होती है किसी भी कारण से। आप अगर बांग्लादेश में जाकर देखिए तो वहाँ भी जो सिख हैं, पारसी हैं, जैन हैं, बौद्ध हैं, उन सब की संख्या कम हो रही है, उनका रेशियो कम हो रहा है, चाहे रीजन जो भी हो। तो अगर वो हो रहा है तो ये भी कह रहे हैं कि ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हो रहा है, ये भी कह रहे हैं कि उनके साथ इल ट्रीट किया जा रहा है, सरकार उनको प्रोटेक्ट नहीं कर पा रही है, तमाम तरह से कन्वर्जेंस हो रहे हैं, वो डिग्निटी के साथ नहीं रह पा रहे हैं, उनके साथ ह्यूमिलिएशन हो रहा है, तो वो इसलिए डिक्रीज कर रहे हैं। तो जो मेजॉरिटी द्वारा माइनॉरिटी में और स्टेट प्रोटेक्ट नहीं कर पा रही है, तो उसको इंडिया ने कहा हम आपको अपने पास ले लेंगे। उसी तरह से पाकिस्तान में, उसी तरह से अफगानिस्तान में। असाइलम सीक करना और सिटीजनशिप लेना, दोनों में अंतर है। असाइलम सीक तो कोई भी कंट्री कर सकती है। अब जैसे तमिल श्रीलंका में आप देखिए, श्रीलंका में अगर कुछ होता है तो उसके जो बॉर्डरिंग स्टेट है हमारे यहाँ के तमिलनाडु, वहाँ रह ही रहे हैं बहुत सारे तमिल लोग। तो ऐसा नहीं है कि हर जगह हमने कोई ऐसा क्राइटेरिया फिक्स कर लिया कि हम सिर्फ इन्हीं को लेंगे। ज़रूरत पड़ी तो अहमदिया कम्युनिटी को भी लिया जाएगा। ज़रूरत पड़ी, जैसा आपने कहा कि विपदा आती है, कोई आपदा आती है, नेचुरल कैलामिटी आती है, तो मानवता के आधार पर भी वहाँ रह रहे सभी जो भाई हैं मेजॉरिटी के भले, उनको कंट्री में रखा जाएगा। फिर जब वहाँ की स्थिति ठीक होगी, बहाल होगी, तो उनको वापस भेज दिया जाएगा।
जैसे तस्लीमा को दिया गया था असाइलम
जब तस्लीमा नसरीन को दिया गया वो तो मुस्लिम ही है, क्योंकि उनके साथ इस तरह की चीजें हो।
अदनान सामी हुए।
अदनान सामी पाकिस्तानी मूल के खुद ही आप देखिए, तारिक फतेह हैं, वो कनाडा में रह रहे हैं। आप कहीं भी परवेज मुशर्रफ को देखिए, आज डेथ सेंटेंस दिया, परवेज मुशर्रफ दुबई में रह रहे हैं असाइलम सीकर, नवाज शरीफ भी वहाँ जाकर के रह रहे थे। तो ऐसा नहीं है कि आप किसी को सिटीजनशिप, सिटीजनशिप और असाइलम दोनों में बेसिक अंतर है। शरण मांगना जब आपके पास विपदा आती है तो हर कंट्री का एक नैतिक कर्तव्य बनता है, दायित्व बनता है, लेकिन नागरिकता देने का अधिकार उस देश की सर्वोच्च संसद को होना चाहिए कि वो पैरामीटर्स तय करेंगे कि किस तरीके से हमें किसको नागरिकता देनी है। और मुझे लगता है कि ये जो क्राइटेरिया गवर्नमेंट ने बनाया है ये बहुत ही अच्छा है, तर्कसंगत है और संविधान के नियमों के अनुकूल है। मतलब ये भी नहीं है कि आप 14 के रीजनेबल क्लासिफिकेशन में, इंटरप्रिटेशन में आएँगे तो उसको भी मीट आउट करता है ये। राजीव गांधी जी के टाइम पर इस, जब वहाँ इस स्टूडेंट्स का मूवमेंट चल रहा था, उसके बाद जो अकॉर्ड साइन हुआ था उसमें जो डेडलाइन फिक्स की गई थी, उस डेडलाइन ही फिक्स की गई थी 1960 से 67 तक जिन लोगों का नाम होगा उन लोगों को हम सिटीजनशिप देंगे। लास्ट डेडलाइन 1971 कर दी गई। लेकिन साथ ही साथ ये भी कहा गया कि यहाँ पर जो लोग, जो इनका कल्चर है, जो बेसिक कैरेक्टर है, जो लिंग्विस्टिक अप्रोच है, उसको हम डिस्टर्ब नहीं करेंगे और डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट को उसका हेड बना दिया गया कि आप उस एरिया में जाकर के आपके पर्टिकुलर जो आपका कल्चर, नेचर, आपका सिस्टम है उसको डिस्टर्ब नहीं किया जाएगा। और उसी तरह से उन्होंने एक जो है इंटरनल लाइन ऑफ कंट्रोल हम जिसको कहेंगे वो भी बनाया कि आप इनर लाइन ऑफ कंट्रोल के बाहर आप नहीं जाएंगे, या उसके अंदर जब तक वहाँ से परमिशन नहीं मिले, इनर लाइन परमिट आपको लेना पड़ेगा तभी आप जाएंगे। तो वो इसलिए कि वहाँ पर बाकी जगह से जा कर के लोग उनके नेचर को, उनके कल्चर को, उनकी भाषा को, उसको डिस्टर्ब नहीं करें। ब्रह्मपुत्रा जैसे जो एरियाज़ हैं, ब्रह्मपुत्रा जैसे एरियाज़ में साफ तौर पर इस एक्ट में कहा गया कि जो भी अकॉर्ड हमारा और आपका साइन हुआ उसका हम पूरा सम्मान करते हैं, उसको हम कहीं पर वॉयलेट नहीं कर रहे हैं। हम सिर्फ बात किसकी कर रहे हैं, सिटीजनशिप देने की, ऐसे लोग जो हमारी क्राइटेरिया को मीट आउट करते हैं, जो हमारी क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं। आप आसाम में जाएंगे तो बहुत सारे बंगाली लोग भी बसे हुए हैं, आप आसाम में जाएंगे तो बहुत सारे बांग्लादेश से आए हुए हिंदू बसे हुए हैं। वो NRC उसके लिए कैरी आउट करेंगे, लेकिन आसाम एकॉर्ड के मुताबिक जो बेसिक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का और वहाँ के मूवमेंट करने वाले लोगों के साथ साइन हुआ था उसका सम्मान करते हुए इसमें बाकायदा प्रावधान दिया गया है कि हम उनके बेसिक कैरेक्टर को किसी भी प्रकार से छेड़ने वाले नहीं। लेकिन एक भ्रांति जो फैला दी गई, उस भ्रांति की वजह से आगजनी, तमाम तरह के लूटपाट, तमाम तरह के सड़कों पर उपद्रव, ये सब फैलने लगा। इसलिए ज़रूरी इस बात को है कि मीडिया भी, लोग भी, सारे लोग अपनी अपनी जिम्मेदारी समझें और लोगों को बताएं कि ये कंट्री की प्रॉस्पेरिटी के लिए है, ये देश इस देश के रहने वाले लोगों के लिए है, और साथ ही साथ एक जो हमने लॉ बनाया है वो परसिक्यूटेड माइनॉरिटी जो है उनके लिए है, या इस देश में समय से बहुत लंबे समय से जो लोग रह रहे हैं उनके लिए है। यहाँ के लोगों को किसी प्रकार से डिस्टर्ब नहीं किया जा रहा है, सिर्फ इतना किया जा रहा है कि जो इलीगल इमिग्रेंट्स इस देश में आ रहे हैं, हमारे संसाधनों पर जो कब्जा कर रहे हैं, जिन संसाधनों पर इस देश के नागरिकों का कब्जा है, उनको हटाने की बात अपने अपने रिस्पेक्टिव कंट्री में जाएं। तो आसाम में भी जो भ्रांति फैलाई गई वो भी गलत है। नॉर्थ ईस्ट के जितने भी मेघालय वगैरह आप उठा करके आप बिल को, बिल को उठाइए, एक्ट को उठाइए, उसमें बार बिल्कुल बहुत अच्छे से क्लासिफिकेशन दिया हुआ है कि हम इसे डिस्टर्ब किसी भी प्रकार से नहीं करेंगे।